हाय एवरीवन, मैं हूँ प्रियंका और आप सभी देख रहे हैं masaledar mummy's kitchen. So guys, आज की रेसिपी बनाने वाले हैं plum cake. बच्चों को, बड़ों को, पूरी फैमिली को बहुत ही पसंद आता है, सबको ये रेसिपी पसंद आती है। ये cake बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही टेस्टी डिलीशियस cake बन के तैयार होता है। तो ज़रूर से क्रिसमस पे आप बनाइएगा, रेसिपी बहुत ही शानदार होने वाली है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुछ नट्स वगैरह ले लिए, इन ड्राई फ्रूट्स को लेके मैंने अच्छे से कट कर लिया है। और थोड़ी सी मैंने tutti fruitti ले लिया है। tutti fruitti अगर ना हो तो स्किप भी कर दें, ड्राई फ्रूट्स वगैरह थोड़े बहुत घर में होते ही हैं, उन्हें आप ले लें। तो इस तरह से मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। अब सारे एक बाउल में डालेंगे और इसे हमें क्या करना है, थोड़ी देर के लिए सोक करके रखना होगा। वैसे तो ये जूस में, ऑरेंज जूस में सोक करके रखा जाता है, तो अभी के लिए हम इसे गर्म पानी में सोक करेंगे। इसका मेन मतलब है कि अच्छे से फूल जाना चाहिए सारे नट्स वगैरह जो भी हैं। अगर आप जूस में बनाते हो तो जूस में बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। अगर है आपके पास तो ज़रूर यूज़ करिएगा, नहीं है तो स्किप भी कर दें। तो मैंने इसे गर्म पानी में भिगो के 10 से 15 मिनट के लिए रख दिया है। तब तक हम आगे तैयारी करेंगे। तो एक पैन में डालेंगे हम 4 से 5 चम्मच चीनी। इसे हमें क्या करना होगा, अच्छे से मेल्ट करना होगा बिना पानी होने के। इसका हमें क्रेमल तैयार करना होगा। इस क्रेमल से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। और इस तरह से आप इसको पहले धीमी आंच पे इसको मेल्ट करिएगा, फिर इसके बाद जब अच्छे से चीनी पूरी घुल जाए, मिल जाए, तब हमें गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद इसमें पानी ऐड करना होगा। ये काफ़ी ज़्यादा हीट है तो अभी एक बार ऐसे हो जाएगा। गैस की फ्लेम को हमें बंद ही रखना है, अभी गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी ऑन नहीं करेंगे। इसे हम धीरे धीरे मेल्ट करते हुए अच्छे से इसे मेल्ट कर लेंगे, पूरा इसमें पानी अच्छे से घुल मिल जाए। तो अभी हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे, धीमी आंच पे इसे हम थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं, बस एक बॉयल आने तक का, बस इतना ही। इसे हम छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए, तब तक हम आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दूध लिया है, दूध आधा कप मैंने लिया है और इसमें डालेंगे 3 चम्मच ऑयल। यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है, रिफाइंड ऑयल ही इस्तेमाल करिएगा और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। सरसों का तेल बिल्कुल भी नहीं ऐड किया जा सकता है इसमें। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा चाहे तो आप दही भी मिला सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। मैंने यहाँ पे चीनी का पाउडर ले लिया है, नॉर्मल चीनी जो घर में होती है उसे मैंने पीस लिया है। मैंने आइसिंग शुगर का इस्तेमाल नहीं किया है, तो इसको अच्छे से मैंने पीस के इसमें मिला दिया है स्वाद के हिसाब से। आप अपने हिसाब से स्वाद रखिएगा इसका मीठा। तो इसमें डालेंगे 1 चम्मच venagar. venagar डालने से क्या होगा, ये अच्छे से मतलब फट जाएगा दूध, हमारे दही की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। अगर दही डालना चाहे तो आप डाल सकते हैं, तो venagar की ज़रूरत नहीं है। अगर venagar भी नहीं है, दही भी नहीं है, तो आप यहाँ पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सिनेमन्स लिया था, यानी कि दालचीनी का पाउडर अच्छे से मैंने पीस लिया है। और साथ ही साथ थोड़ा सा यहाँ पे जायफल को हम कद्दूकस करेंगे, इससे बहुत ही अच्छा इसमें तगड़ा टेस्ट आएगा। जो क्रिसमस पे इस तरह का cake बनाया जाता है तो उसमें सब मसाले वगैरह डाले जाते हैं। यहाँ पे दो ही मसाले का इस्तेमाल हम करेंगे, एक जायफल, एक दालचीनी का पाउडर।
इससे इसका स्वाद बहुत ही अलग आएगा, थोड़ा शरीर में गर्म भी रखता है। तब यहाँ पे हम मैदा ले लेते हैं। मैदे की क्वांटिटी मैंने यहाँ पे 250 ग्राम रखा हुआ है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने एक चम्मच यहाँ पे Coco powder डाल दिया है थोड़ा कलर के लिए। और यहाँ पे एक चम्मच हम डालेंगे, यानी सात से आठ चम्मच मैंने लिया है मिल्क पाउडर। और एक छोटा चम्मच मैंने डाला है बेकिंग सोडा और बड़े चम्मच से मैंने डाला है एक चम्मच यहाँ पे बेकिंग पाउडर। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से हम छान लेंगे। और यहाँ पे अगर बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा ना हो तो सिट्रिक एसिड भी आता है, उसे भी आप डाल सकते हैं, उससे बहुत ही स्पॉन्जी बनता है। तो यहाँ पे मैंने जो दालचीनी पीस के रखा था उसका एक चम्मच डाल दिया है और जो जायफल कद्दूकस किया था उसे भी मैंने डाल दिया। इन सबको अच्छे से हम छान लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इक्वल कर लेंगे सारी चीज़ों को ताकि कहीं भी कोई चीज़ कम ज़्यादा ना हो। तो जो ड्राई फ्रूट्स मैंने भिगा के रखे थे इसको ऐसे हम पानी के साथ ही ऐड कर देंगे इसमें। इसका पानी हम छानेंगे नहीं, ऐसे डायरेक्टली डाल देंगे। इन्हें मिक्स करेंगे। जो मैंने क्रेमल तैयार किया था ये भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। ध्यान रहे कि ठंडा करके ही डालना है, गर्म बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। और इसे अच्छे से हम डाल देंगे इसमें और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। एक बार हमें मिक्स करके देखना होगा कि अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे। अभी जो मैंने यहाँ पे वेट Ingredients तैयार किए थे उसे डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे जितना हमें ज़रूरत होगी। और ये भी हमें ध्यान रखना है कि इसका जो मतलब कंसिस्टेंसी रखना है, इसे तो ड्राई ही रखना है, बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है, क्योंकि नॉर्मल जब हम केक बनाते हैं थोड़ा सा उसको हम लिक्विड ज़्यादा करते हैं। इस तरह से इसका बैटर तैयार करेंगे। तो जितना मैंने बना के रखा था वेट Ingredients उसे मैंने पूरा डाल दिया है, अच्छे से मिल भी गया है। इस तरह से मैंने एक भगोना लिया है, जैसे घर में छोटे मोटे भगोने होते हैं, आपके पास केक टिन हो तो उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें अच्छे से हाइट आएगी इसकी। इस तरह से कोई भी पतीला वगैरह आपके घर में हो तो आप ले सकते हैं। तो उसमें डाल के इसे अच्छे से हम टैप कर देंगे। और जो भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह tutti frutti जो भी आपके पास है ऊपर से ज़रूर से डालिएगा, डेकोरेशन के लिए अच्छा लगता है देख के। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाल दिया है tutti frutti, ब्लैक kismish मैंने डाला है यहाँ पे, और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाल दिया है melon seeds और थोड़ा काजू, और एंडिंग में मैंने डाल दिया था थोड़ा सा बादाम, तो थोड़ी सी स्किप हो गई थी वीडियो। ऐसे हम बेक होने के लिए रख देते हैं। बेक होने में इसे कम से कम 50 मिनट लग जाएंगे। मैंने 180 डिग्री पे रखा था इसे, पहले से मैंने प्रीहीट भी किया था, इसके बाद भी मैंने 180 डिग्री पे इसे पकाया था 50 मिनट के लिए। तो अभी हम एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा केक अच्छे से पका हुआ है कि नहीं। तो टूथपिक की मदद से या नाइफ की मदद से इसे हम चेक करेंगे। अगर क्लीन आ रहा है तो इसका मतलब अच्छे से हमारा केक बेक हो गया है। तो केक हमारा अच्छे से बेक हो गया, मैंने बाहर भी निकाल दिया है। अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो एक घंटे के लिए मैंने छोड़ दिया था, अच्छे से ठंडा भी हो चुका था। अब इसे हम पलट लेते हैं। जिसका हम पेपर निकाल देते हैं, जो बटर पेपर मैंने लगा के रखा था। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया स्पॉन्ज हमारा बन के तैयार हुआ है केक का।
बहुत ही शानदार केक बन के तैयार हो गया। इसमें से खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है, क्योंकि मैंने जो इसमें सिनेमन पाउडर वगैरह, जायफल का पाउडर डाल दिया था ना, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अलग आया हुआ है। अब हम आपको कट करके इसको दिखा देते हैं, इसके लिए मतलब अंदर से कितना बढ़िया फ्लफी बन के तैयार हुआ है और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। बहुत ही जालीदार बन के तैयार हुआ, काफ़ी मॉइस्ट भी है, काफ़ी सॉफ्ट भी है। तो आपने देखा कि मतलब कितना अच्छा हमारा केक बन के तैयार हो गया है। ज़्यादा कुछ भी तामझाम नहीं था, बस बेक होने में थोड़ा टाइम लगा है, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डाले थे, बस टाइम ले लिया बेक होने में, बाकी कोई बात नहीं है। आप इसे गैस पे भी बना सकते हैं, किसी कढ़ाई में थोड़ा सा नमक डालें, उसे प्रीहीट करें और इसे आप बेक कर सकते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन को प्रेस करना, लाइक करना मत भूलें।